कंगना की सिस्टर रंगोली और आलिया की मॉम सोनी राजदान के बीच शुरू हुई सोशल मीडिया वॉर। आखिर किस वज़े से रंगोली और सोनी राजदान ने सोशल मीडिया पर एक दूस्टे की खिलाफ निकाला गुस्सा। कंगना रनाथ पिछले कुछ वक्त से लगातार आलिया भट के खिलाफ अपना गुस्सा जाहिर कर रही हैं। इसकी शुरूआत तब हुई जब कंगना ने आलिया को उनकी फिल्म मानी करने का के सपोर्ट में कुछ भी ना कहने का अक्यूजेशन लगाया। रिपोर्टिदली कंगना ने आलिया को करन जोहर की पपिट तक कह दिया था। हाला कि आलिया भट ने कंगना के खिलाफ इस बीच कुछ नहीं कहा लेकिन कंगना ने फिल्म गली बॉई में आलिया के परफॉर्मेंस को मीडियोकर बता दिया। वही कल कंगना की सिस्टर ने आलिया या भट फैमिली का नाम लिये बगायर इंडिरेक्ली एक ट्वीट किया और लिखा। इस के बाद फूरियस सोनी राजदान ने ट्वीट करते हुए कंगना को अंग्रेफुल बता दिया। इसके बाद रंगोली ने ट्वीट करते हुए कई चौकाने वाले खुलासे कर दिये। रंगोली ने ये तक कह दिया के महेश भत ने 2006 में वो लमहे की स्क्रीनिंग के दौरान गुसे में कंगना पर चपल तक पेख दिया था। ये रख दिया सोनी जी, महेश भत नेव गव बाद बाद अनुराग बासू दिए। महेश भत जी works as a creative director in his brother's production house. Please note that he doesn't own that production house. After वो लमहे, when Kangna refused to do a film written by him called Dhoka, where he wanted her to play a suicide bomber, he got so upset that he not only shouted at her in his office, but later when she went for वो लमहे preview to a theatre, he threw a chappal on her and didn't allow her to see her own film. She cried the whole night and she was just 19 years old. अब सोनी राजधान ने अपना ये tweet डिलीट कर दिया है. वही इस बारे में, जब एक web portal ने सोनी राजधान से उनका reaction लेनी की कोशिश की, तो उन्होने कहा, I do not wish to be drawn into this madness. वही कल आल्या को उनकी Film Highway की co-star का support मिला, जब Randeep ने बिना कंगना का नाम लिये, आल्या की तारीफ करते हुए लिखा, Dearest Aalya, I am so glad you are not letting the opinions of very occasional actors and chronic victims affect you and your work. Kudos to you for your continued efforts to outdo yourself. Aalya Bhatt was quick to reply to Randeep with some happy emojis. वैसे Randeep के इस tweet के बाद, fans speculate करने लगे, कि पोस्ट के जर्ये रंदीत ने इशारों में कंगना पर हमला बोला है. Well, आप देखना होगा कि ये सोशल मीडिया की लडाई कब खतम होती है.